स्वागत है आपका हमारे चैनल पर जिसका नाम है Jaankari Matters. शिक्षा विभाग ने कुलपति की बैठक बुलाई, राजभवन ने लगाई रोक। राजभवन और शिक्षा विभाग के बीच चल रहा टकराव बढ़ता जा रहा है। इसी कड़ी में बुधवार को दोनों की ओर से पत्र जारी हुए। शिक्षा विभाग ने राज्य के सभी कुलपतियों, कुल सचिवों और परीक्षा नियंत्रकों की बैठक 9 मार्च को बुलाई है। वहीं राजभवन ने पत्र जारी कर कहा है कि कुलपति बिना कुलाधिपति से अनुमति लिए मुख्यालय नहीं छोड़ेंगे। इसके पहले 28 फरवरी को विभाग ने सभी कुलपतियों, कुलसचिवों और परीक्षा नियंत्रकों की बैठक बुलाई थी, जिसमें इन सभी को शामिल होने से राजभवन ने रोक लगा दी थी। इसके बाद विभाग ने उक्त पदाधिकारियों का वेतन बंद कर विवि के बैंक खातों के संचालन पर भी रोक लगा दी थी। वहीं बुधवार को विभाग ने जारी पत्र में कहा है कि अपर मुख्य सचिव के के पाठक की अध्यक्षता में 9 मार्च को विश्वविद्यालयों में लंबित परीक्षाओं तथा चालू परीक्षा की समयबद्धता की स्थिति की समीक्षा के लिए बैठक होगी। उप निदेशक दीपक कुमार सिंह ने यह पत्र सभी कुलपतियों को भेजा है। इधर राज्यपाल के प्रधान सचिव रॉबर्ट एक चोंगथू ने सभी वीसी को पत्र भेजा है कि विवि के पदाधिकारी, शिक्षक व कर्मी सक्षम प्राधिकार से अनुमति बिना मुख्यालय नहीं छोड़ेंगे। अनुमति लिखित या टेलीफोन पर ली जाएगी। वीसी के मामले में सक्षम प्राधिकार कुलाधिपति है। आदेश का पालन नहीं करने वालों पर कार्रवाई होगी। कुलपतियों के वेतन पर लगी रोक फिलहाल हटी। शिक्षा विभाग ने राज्य के विश्वविद्यालयों के कुलपतियों, कुलसचिवों एवं परीक्षा नियंत्रकों के वेतन बंद करने और विश्वविद्यालय के खातों के संचालन पर लगी रोक को फिलहाल के लिए हटा दिया है। विभाग ने कुलपतियों को लिखे पत्र में यह स्पष्ट किया है कि यह रोक स्थायी रूप से हटाई गई है। 9 मार्च को विभाग में होने वाली सभी कुलपतियों, कुलसचिवों, परीक्षा नियंत्रकों के भाग लेने की प्रत्याशा में वेतन पर लगे रोक के आदेश को तत्काल स्थगित रखा गया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं राजभवन और शिक्षा विभाग के बीच जो टकराव है वो बढ़ता ही जा रहा है, रुकने का नाम नहीं ले रहा है। आने वाले समय में देखते हैं क्या कुछ होता है। फिलहाल तो वेतन पर लगी रोक को हटा दिया गया है। जो भी होगा आपको हमारे इस चैनल पर ज़रूर देखने सुनने को मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा।